जब भी धावक दौड़ता है तो वो जब अंतिम समय में होता है तो वो क्या करता है? अंतिम समय में होता है वो अपनी पूरी जान लगा देता है। या तो वो जान लगाएगा या वो छोड़ देगा। आप क्या लगाओगे? आप जान लग... देखिए, जब भी आप सफल होते हैं, मेरे से बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर सफलता क्या होती है? देखिए बेटा, हर माँ बाप का सपना होता है, आपके भी माँ बाप का सपना है। उनका जिस दिन आपका सिलेक्शन हो जाता है, जिस दिन आप कुछ बन जाते हो, तो उन, उस दिन उनका रोम रोम खिल उठता है। वो आपको दिल से दुआएँ देते हैं। उनका खुद का कोई भी मोटो नहीं रहता है, को, उनका खुद का आपके प्रति कोई स्वार्थ नहीं रहता है कि भी सभी देखिए आज के टाइम में स्वार्थ स्वार्थ के रूप में काम करते हैं, परंतु माँ बाप का अपनी संतान के प्रति किसी प्रकार का स्वार्थ नहीं होता है, क्योंकि उनकी एज है वो निकल गई है जो भी उन hello students, Agrizone for AgriCOS platform पर आपका स्वागत है। मैं मदन स्वामी। मैं किस प्रकार से आपका शुक्रिया अदा करूं? आपने हमें इतना प्यार दिया कि दो दिन के अंदर ही हमें आपने लगभग 2500 विद्यार्थी कृषि पर्यवेक्षक के जोड़ के दिए। हमने सब ने मिल के मेहनत की। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, मैं आपका आभारी रहूंगा। हमारे टेलीग्राम ग्रुप में तीन हजार से ऊपर विद्यार्थी है वो हो चुके हैं, पैंतीस सौ भी हो गए होंगे अभी तक। तो आपका यह प्यार बना रहे। मैंने कृषि पर्यवेक्षक 2018 की वैकेंसी में बहुत सारा निस्वार्थ भाव से आपका सहयोग किया था। तब कोई नहीं था यूट्यूब पर जो प्रतिदिन विद्यार्थियों को पढ़ाए या आपका हेल्प करे। आज हमने अभी मैंने इसको दोबारा से शुरू किया, तो उसी प्यार को आपने याद रखा, आपने मेरे प्रति अपनी कृतज्ञता व्यक्त की, मैं आपका दिल से आभारी हूँ। इसी तरीके से प्यार आप बनाए रखिए। अब अपने YouTube की बारी लेते हैं। YouTube के चैनल को आप जो भी मेरा वीडियो देख रहा है उसका यह कर्तव्य बनता है उस विद्यार्थी का कि इस वीडियो को आप अपने निजी दोस्तों के पास, अपने ग्रुप के अंदर सभी जगह इस तरीके से फैला दो ताकि प्रत्येक विद्यार्थी है वो लाभान्वित हो सके। हम कृषि पर्यवेक्षक हेतु या किसी भी कंपटीशन के दृष्टि से जो भी आपका कंपटीशन रहता है कृषि से संबंधित, उसमें आने वाली पशुपालन का संपूर्ण अध्ययन करने वाले हैं। टोटली आपको डोज मिलेगी, प्रत्येक चीज आपको क्लियर करवाई जाएगी, सारा सब्जेक्ट को मैं आपको क्लियर करवाऊंगा। कृषि पर्यवेक्षक में पशुपालन से बाहर जो मैं करवाऊंगा उसमें से बाहर कोई क्वेश्चंस नहीं जाने वाले हैं। मैं आपको विडियो लेक्चर भी अवेलेबल करवाऊंगा, साथ साथ में उसकी प्रैक्टिस भी करवाऊंगा। तो पहले पंद्रह दिन मैं आपको सिर्फ विडियो लेक्चर दूंगा, क्योंकि अभी मैं मेरे पास बोर्ड है वो सीधा बोर्ड है, ठीक है। वैसे मैं डिजिटल बोर्ड को पसंद नहीं करता हूं, परंतु अगर आपका सहयोग रहा तो मैं डिजिटल बोर्ड लेकर आ रहा हूं। बस पंद्रह दिन आप मेरा सहयोग कीजिए। मैं आपसे ये अनुरोध करता हूं, चाहे आप यूं कह लो मैं आपसे सहयोग मांग रहा हूं, आपसे मैं सहयोग मांग रहा हूं, आप मेरी हेल्प कीजिए। मैं निस्वार्थ भाव से आपको पढ़ाऊंगा और इतना अच्छे तरीके से पढ़ाऊंगा कि आप सब जगह को भूल जाओगे। कृषि पर्यवेक्षक हेतु पशुपालन जो सब्जेक्ट रहता है उसकी टोटली रूप से अपने यहाँ पर तैयारी करेंगे। मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया है जहां से आप हॉर्टिकल्चर की क्रॉप्स हैं, पोमोलॉजी है, वो कर सकते हैं। ओलेरीकल्चर भी डाल दी जाएगी और फ्लोरिकल्चर भी डाल देंगे। पोस्ट हार्वेस्ट टेक्नोलॉजी भी इसी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। उसके बाद में बचती है सस्य विज्ञान। सस्य विज्ञान की दो चार फसलें मैंने की करवाई हुई है, जैसे कि गन्ना है और बाजरा है, ज्वार है, उनको आप अध्ययन कर सकते हो। आज से दो साल पहले ही मैंने वीडियोस वो डाल दिए थे। उस वैकेंसी के अंदर मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स का सहयोग किया था। आज आप मेरा सहयोग कर सकते हैं, आप देख सकते हैं उन वीडियो लेक्चर्स को। तो आपसे मैं सहयोग मांग रहा हूं। दूसरी बात मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि पिछले चार महीने से हम कोर्स चला रहे हैं। उस कोर्स में लगभग दो सौ ढाई सौ बच्चे हैं, वो पढ़ भी रहे हैं। जो भी मेरे पर्सनल स्टूडेंट्स थे उन सब ने कोर्स है वो खरीद लिया था। मैंने इतना ज़्यादा प्रमोशन है वो नहीं किया था। अब मैं प्रमोशन कर रहा हूं क्योंकि सब कर रहे हैं तो मैं भी कर देता हूं। प्रमोशन का मतलब ये है कि मैं आपसे ऐसे नहीं है ज़्यादा फीस वसूली करूंगा। हमारा ऑफलाइन बैच भी चल रहा है, ऑनलाइन बैच भी चल रहा है। मैं घर से काफ़ी दूर हूँ, ऑनलाइन ही दे पाऊंगा, मैं ऑफलाइन नहीं दे पाऊंगा। ऑनलाइन के अंदर आप हमारी Agrizone for AgriCOS application है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का भी मैंने ग्रुप का लिंक दे दिया है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए आज के टाइम में मेरा ये मानना है कि लगभग सत्तर प्रतिशत विद्यार्थी है वो अपना समय बर्बाद कर रहे हैं। देखिए जब भी आप सफल होते हैं, मेरे से बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर सफलता क्या होती है। देखिए बेटा, हर माँ बाप का सपना होता है, आपके भी माँ बाप का सपना है। उनका जिस दिन आपका सिलेक्शन हो जाता है, जिस दिन आप कुछ बन जाते हो तो उन, उस दिन उनका रोम रोम खिल उठता है, वो आपको दिल से दुआएं देते हैं। उनका खुद का कोई भी मोटो नहीं रहता है, को, उनका खुद का आपके प्रति कोई स्वार्थ नहीं रहता है कि भी सभी देखिए आज के टाइम में स्वार्थ, स्वार्थ के रूप में काम करते हैं, परंतु माँ बाप का अपनी संतान के प्रति किसी प्रकार का स्वार्थ नहीं होता है, क्योंकि उनकी एज है वो निकल गई है, जो भी उनका पचास साठ साल एज हो जाती है तो उन्होंने अपना जीवन यापन है वो अच्छे से आपको पाल पोस कर बड़ा कर दिया है, उनका कर्तव्य है वो पूर्ण हो गया है। अब आपका कर्तव्य बनता है, आप अपने परिवार के लिए, आप अपने आने वाली पीढ़ी के लिए पढ़ रहे हैं, उनके लिए कुछ नहीं कर रहे हैं। तो इसीलिए आपको टाइम मैनेजमेंट की जरूरत है। इसी टाइम मैनेजमेंट को देखते हुए हम महीनों में काम नहीं करते, हम घंटों में काम करते हैं। हम आपको डेली का टारगेट देते हैं, उसी टारगेट बेस्ड पर आपको काम करना होता है। तीनों सब्जेक्ट को अगर हम डेली टारगेट के अनुसार यानी हमारे बनाए गए नियम अनुसार अगर तैयारी करें आप, तो ढाई महीने का समय लगता है। और ढाई महीने के समय में यह एक विजुअल बात है, मैंने इसको अपनाया है। ढाई महीने में आप इतना अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, पूर्ण समर्पण आपको देना पड़ेगा। जब, जब भी किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं तो आपको समर्पण और दृढ़ निश्चय की भावना है वो आपके अंदर होनी चाहिए। ये बात दिमाग में कभी नहीं लानी है बेटा कि कब एग्जाम होगा, और ये बात भी आपको कभी भी अपने दिमाग में नहीं लेकर आनी है कि मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, क्योंकि कर्म आपको करना है, सिलेक्शन आपकी मेहनत पर, आपकी ईमानदारी पर डिपेंड करता है कि कितनी समर्पण भाव से आप तैयारी कर रहे हैं, कितने समर्पण के साथ आप कितने घंटे उस परीक्षा को दे रहे हैं। डिस्टर्ब हो रहे हो किसी भी चीज से, किसी भी प्रकार का आपके अंदर डिस्ट्रैक्शन आ रहा है आपकी तैयारी के अंदर, तो उसको छोड़ दीजिए, आज ही त्याग दीजिए उसको, क्योंकि त्याग करना ही पड़ेगा आपको, चाहे आपको कोई भी डिस्टर्ब करता हो, परिवार करता हो, समाज करता हो, रिश्तेदार करता हो, क्यों ना आपका मोबाइल करता हो, आपको त्याग देना है, क्योंकि किताबें ही वो ऐसी है जो आपका सिलेक्शन करवा सकती है। आप हेल्प ले सकते हैं किसी अन्य मटेरियल की, परंतु किताबों को पढ़ना जरूरी है, क्योंकि किताबें हैं वो आपका बेस बनाती है। और कहते हैं ना कि इसका तो बेस बढ़िया था, तो वही बात है, आपको बेस बनाना है, क्योंकि एग्जाम्स जो होते हैं उनमें 80 क्वेश्चन नॉर्मल आते हैं, 50 क्वेश्चन नॉर्मल आते हैं, तो जो सिलेक्शन होने वाले 5 या 7 क्वेश्चन होते हैं वो अगर आपको नहीं आए तो पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। इसीलिए बेसिक भी आपका क्लियर होना चाहिए, जल्दी से किसी चीज से प्रभावित नहीं होना है, आपको अपनी समझ के अनुसार चयन करना है और उसके बाद में पढ़ाई करनी है। आपको अपना खुद का मटेरियल तैयार करना है। सबसे पहले आपके पास सिलेबस होना चाहिए, उस सिलेबस के अकॉर्डिंग ही आपको तैयारी करनी है। सिलेबस देखा जाए तो बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर सिलेबस चेंज होगा, या बहुत सारे टीचर्स भी कहते हैं कि सिलेबस चेंज होगा, वो उनको लगता है, बाकी ऐसा कुछ नहीं है, सिलेबस चेंज नहीं होने वाला है। सिलेबस में कोई भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होगा, जो पुराना सिलेबस है उसी के अनुसार पढ़ना है, आपको ज्ञानवान नहीं बनना है। जब आपका 2018 में पेपर था तो उससे पहले भी मैंने वीडियो बनाया था एक, और उसमें मैंने आपको बताया था कि भी नेगेटिव नहीं करना है, नहीं ज्ञान आपको ज्ञानवान बांटना है, वहां पर ज्ञानवान नहीं बनना है। तो वही चीज है, ज्ञानवान नहीं बनना है, क्योंकि जिस वो एग्जाम था उस एग्जाम में बच्चे बाहर आए करते करते तो बोले सर मेरे तो पचानवे सही है, मेरे बानवे सही है, मेरे अस्सी सही है, घर पे आते आते वो पचास पर आ गए। तो ऐसा नहीं करना है, आपको परफेक्ट होना पड़ेगा, आपको पक्का पता होना चाहिए। ऐसे नहीं है ये ऐसा हो सकता है, नहीं ये ऐसा होगा। ये आपके अंदर जब आत्मविश्वास आ जाएगा तो आपकी तैयारी है वो अच्छी मानी जाएगी। क्योंकि देखिए जो सत्य है उससे दूर नहीं भागना है। सत्य ये है कि कृषि पर्यवेक्षक के अंदर जो मेरिट रहती है, पीछे वाला जो एग्जाम था उसकी दृष्टि से देखें, बाकी सभी एग्जाम यूनिवर्सिटीज ने करवाए थे तो वो उनका फंडा था और उस टाइम इतना कंपटीशन भी नहीं था। अभी कंपटीशन थोड़ा सा हाई है, उसी तरीके से आपको पढ़ना पड़ेगा, अपने खुद के अंदर चेंज लेकर आना पड़ेगा, पूर्ण समर्पण भाव से आपको पढ़ना पड़ेगा। देखिए जब भी मैं अपनी एप्लीकेशन पर लाइव आकर भी मैं आपको ये बातें बता दूंगा, जब भी आप पढ़ो तो इस प्रकार से पढ़ो कि आप उसके अंदर खो गए हों, आपने उस मैटर का पूर्ण रूप से विश्लेषण है वो कर देना है। अभी मैं आपको हमारे AgriZone for AgriCOS platform के द्वारा जो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दूंगा, वहां से आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, स्टोर सेक्शन में जाना है और स्टोर सेक्शन में जाके आपको वहां से कृषि पर्यवेक्षक का कोर्स है वो चूज करना है। वहां पर आपको कृषि पर्यवेक्षक की तीन कोर्सेज मिलेंगे, एक में टेस्ट सीरीज मिलेगी, एक में डेली टेस्ट मिलेंगे और एक में कोर्स मिलेंगे। अगर आपने कृषि पर्यवेक्षक का मेन कोर्स लिया है तो उसमें तीनों चीजें एक साथ मिल जाएगी आपको। बहुत ही कम रेट के अंदर हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं, क्योंकि इतना तो टेक्निकल टीम को चलाने के लिए, मेरा तंत्र चलने के लिए आपसे इतनी मात्रा में फीस लेनी है, लेनी ही पड़ेगी, क्योंकि इसके बिना तो काम ही नहीं चलेगा। ठीक है, तो ज़्यादा ऐसे नहीं है कि ज़्यादा जो मटेरियल आपको पंद्रह हज़ार बीस हज़ार में मिल रहा है या जितनी कोचिंग आप पंद्रह बीस हज़ार में करते हैं वो उतनी कोचिंग है, वो हम आपको घर बैठे दे रहे हैं भाई। आप अगर आपने कृषि पर्यवेक्षक की पहले तैयारी की है या कृषि पर्यवेक्षक में आपने पहले भी एडमिशन कहीं पर लिया है तो देखिए आप अगर ऑफलाइन कोचिंग्स में जाते हैं तो आपको करीबन तीन चार महीने कोर्स के अंदर लग जाते हैं। अगर इससे कम समय के अंदर कोई कोर्स करवाता है तो वो घास ही बांटता है, ठीक है। तो अपने को घास नहीं काटना है, मैटर करना है उतना परफेक्ट करना है। तो दूसरी बात, आप अगर ऑफलाइन जाते हो तो ऑफलाइन में जिसने पहली बार अगर तैयारी कर रहे हैं तो ऑफलाइन करना बेटर रहता है। पहली बार अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो ऑफलाइन करना ही बेटर रहता है। अगर आप सेकंड बार पोजीशनिंग ले रहे हैं तो आपको टाइम खराब करने की कोई मतलब नहीं है, आपकी तैयारी की हुई है। और सेकंड टाइम आप ऐसा नहीं कि बारहवीं Agriculture पर बैठे हो, आपने किसी अन्य सब्जेक्ट की अन्य कोचिंग जो अन्य आपकी प्रिपरेशन है, आपका अन्य एम है, उस पर भी आपने काम किया होगा। जैसे कोई बच्चा रीट की तैयारी कर रहा होगा, कोई पटवारी की तैयारी की होगी, तो वो बच्चे भी इसके अंदर आ जाते हैं। पर अगर आपने तैयारी कर ली है पहले भी तो आपको ऑनलाइन बहुत ही बेटर माध्यम रहता है। आजकल आपको कम पैसों के अंदर है वो सुविधा घर बैठे मिल रही है। तो देखिए इसके अंदर हम क्या प्रोवाइड करवाएंगे, आपका तीन सब्जेक्ट्स होते हैं। जैसे कि हम बात करें हिंदी रहती है, हिंदी का आपको एक फैकल्टी करवाएगा, वैल्यूएबल पद पर है, ठीक है। मैं यहाँ पर बता तो नहीं सकता कौन कहाँ पर वर्क कर रहा है, पर वैल्यूएबल पद पर है वो सभी आरईएस के अंदर या सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर कहीं ना कहीं वर्क कर रहे हैं। तो अनुभव की कोई कहीं कमी नहीं है, आपको मैं विश्वास दिला सकता हूं। आपको भरोसा करना पड़ेगा, बहुत सारे विद्यार्थियों ने भरोसा किया है। तो और बाकी मैं आपको मैनुअली रूप से बता दूं कि मैं चौदह तारीख को मेरा संगरिया के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट सेमिनार है, हमारी ब्रांच के अंदर Agrizone संगरिया के अंदर हमारा सेमिनार रहेगा। तो देखिए बेटा, यहाँ पर तीनों सब्जेक्ट्स की बात करें तो सबसे पहले राजस्थान जीके आता है, जिसमें भूगोल के अलग टीचर हैं और इतिहास के अलग टीचर हैं, कला और संस्कृति के अलग टीचर हैं। उसके बाद में हिंदी के एक टीचर हैं, उसके बाद में Agriculture है। Agriculture में आपको चार पोर्शन मिलेंगे, सामान्य कृषि, सस्य विज्ञान और उद्यान विज्ञान और इसके साथ साथ पशुपालन विज्ञान। तो आप कोर्स को चेक कर सकते हैं। इसमें आपको विडियो लेक्चर मिलेगा, प्रत्येक टॉपिक वाइज आपको विडियो लेक्चर मिलेगा, प्रत्येक सब्जेक्ट के वाइज हमने उसमें फोल्डर बांट रखे हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से आपके सामने पेश किया गया, डिजाइन किया गया कोर्स को। तो उसके बाद में आपको वहीं पर उसी वीडियो के नीचे, मान लीजिए यहाँ पर वीडियो है तो यहाँ जस्ट इसके नीचे आपको पीडीएफ मिल जाएगा। इसी वीडियो के नीचे आपको जस्ट क्या मिल जाएगा, पीडीएफ मिल जाएगा। और इसी के नीचे आपको इसी टॉपिक का, इसी टॉपिक का आपको प्रैक्टिस टेस्ट मिल जाएगा कि आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। उसके बाद में अलग से टेस्ट सीरीज आपको दी हुई है। टेस्ट सीरीज में हमने टेस्ट को दो भागों में बांट दिया है, एक तो माइनर कर दिया है।
और एक हमने टेस्ट सीरीज को मेजर कर दिया है। मेजर के अंदर तो आपके क्या होगा, ऑल सब्जेक्ट होंगे, ऑल सब्जेक्ट होंगे जिसके आपको अनगिनत यानी कह सकते हैं अपने हर जो आपका रविवार होगा हर वीक के अंदर आपको एक टेस्ट मिलेगा। तो कम से कम आपको 25 टेस्ट मिलने वाले हैं। कितने टेस्ट? कम से कम 25 टेस्ट। और आपको जो माइनर टेस्ट है उसमें 15 टेस्ट मिलेंगे। इसमें हमने क्या किया है, प्रत्येक सिलेबस को आपको तीन भागों में बांट दिया है। तीन भागों में बांटना यानी मतलब हमने क्या कर दिया, टॉपिक बांट लिए हैं तीनों के। जो आपकी Agriculture है उसके, जो आपका राजस्थान जीके है उसके, और जो आपकी हिंदी है उसको, तीन भागों में हमने बांट लिया इसको। और तीनों भागों के अलग-अलग टॉपिक बांट के उसको 15 भाग में बांट दिया है। पहले आपको टॉपिक दिए जाएंगे और उसके बाद में आपका टेस्ट लिया जाएगा। तो 1500 और 2500 लगभग 4000 क्वेश्चन ये हो जाते हैं। और साथ में ही आपको एक पोर्शन मिलेगा डेली टेस्ट का। डेली टेस्ट होता है उसके अंदर भी क्वेश्चंस मिलेंगे आपको। और उसके बाद में हमने टेलीग्राम पर भी आज से ही शुरू किया है, टेलीग्राम से भी आपको क्वेश्चंस हैं वो दिए जाएंगे। तो इन डेली टेस्ट और जो टेलीग्राम का पोर्शन रहता है इनका आपको नोट्स बनाते जाना है साथ साथ में, और डेली हम टारगेट भी देते हैं। तो बहुत ही अच्छे तरीके से कोर्स को डिजाइन किया गया है। और कोर्स को डिजाइन करने के साथ साथ हम हमारी जो टीम है वो 24 घंटे आपकी हेल्प के लिए तैयार रहती है। आपको इसके सेल्फ नोट्स बना लेने हैं और नोट्स बनाने के बाद में इसको आप अच्छे से तैयार कर लेना है। कृषि पर्यवेक्षक में आपके लिए आपका सिलेक्शन जरूरी है। सिलेक्शन चाहे कैसे भी हो। देखिए, जब भी धावक दौड़ता है तो वो जब अंतिम समय में होता है तो वो क्या करता है, अंतिम समय में होता है वो अपनी पूरी जान लगा देता है। या तो वो जान लगाएगा या वो छोड़ देगा। आप क्या लगाओगे? आप जान लगाओगे। इसीलिए आपको जान लगा देनी है, सफल होना जरूरी है। आपको यूं समझना है, अपना टारगेट डिसाइड करना है। आपको दिन में नहीं, आपको घंटों में पढ़ना है। घंटों में पढ़ोगे तो ही आप सफल हो पाओगे। आज से ही तैयारी करनी है, टाइम बर्बाद नहीं करना है। आप कोर्स में जाके डेमो लीजिएगा, डेमो लेके आप देख ले देख सकते हैं। और आपने हमारा जो सहयोग किया है वो अतुलनीय है। हम हमेशा आपके एहसानमंद रहेंगे। धन्यवाद। किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए मैंने नंबर दे रखे हैं, उन नंबरों पर आप कॉल कीजिएगा। अगर वो नंबर पिकअप न हो तो मेरे खुद के नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। ज़्यादा कॉल मत कीजिएगा प्लीज़। बहुत सारे मेरे पास फ़ोन्स आते हैं, बहुत सारे कॉल्स आते हैं। जितने भी आपके क्वेश्चंस होते हैं, क्वेरीज होते हैं, आप वो मेरे को डायरेक्ट मैसेज कर दिया करो, मैं आपको जवाब दे दूंगा। धन्यवाद, thank you.